mawaali 1983 की भारतीय हिंदी भाषा की मसाला फिल्म है, जो पद्माल स्टूडियो बैनर द्वारा जी हनुमंत राव द्वारा निर्मित, कृष्णा द्वारा प्रस्तुत और के बापैया द्वारा निर्देशित है। फिल्म में जीतेंद्र, श्रीदेवी, जया प्रदा हैं और संगीत बप्पी लाहिड़ी ने दिया है। ये फिल्म तेलुगु फिल्म चुट्टिलुन्नारू जगराथा 1980 की रीमेक है जिसमें श्रीदेवी भी थीं। लेकिन एक अलग भूमिका में गोयल वर्मा एक धनी उद्योगपति हैं जो शातिर रिश्तेदारों अजित, उनकी पत्नी लैला और उनके बेटे रंजीत से घिरे हुए हैं। उसकी संपत्ति हड़पने के लिए वे रंजीत को गोयल की इकलौती बेटी निशा से मिलाना चाहते हैं। अपने खराब स्वास्थ्य के कारण गोयल ने अजित को फैक्ट्री की जिम्मेदारियां सौंपी, जिसका वह धोखाधड़ी और जबरन वसूली करके दुरुपयोग करता है। नवनियुक्त इंजीनियर रमेश उनके उल्लंघनों पर रोक लगाते हैं। वह निशा से प्यार करने लगता है जिसे गोयल भी स्वीकार कर लेता है। हालांकि रमेश को एक अन्य लड़की जूली के साथ देखा, इसलिए गोयल ने उसे निष्कासित कर दिया और अपमानित किया। इसका फायदा उठाते हुए अजित और रंजीत ने गोयल की हत्या कर दी, जिसके बाद निशा ने रमेश को भागते हुए देखा। न्यायपालिका में वह इसकी पुष्टि करती है, लेकिन रमेश निर्दोष होने का दावा करता है और उसे रिमांड के लिए भेज दिया जाता है। जेल में वह ये देखकर आश्चर्यचकित हो जाता है कि उसका हमशक्ल गंगू एक जेबकतरा है और वह गोयल और निशा की गलत व्याख्या के पीछे के कारण को समझ जाता है। इसके साथ ही उसे पता चलता है कि अजित जबरन निशा को रंजीत के साथ मिला रहा है। इसलिए रमेश गंगू को तीन दिनों के लिए अपना प्रेषक बनाकर जेल से बाहर निकल जाता है। वह अपराधियों को भ्रमित करने में सफल होता है और निशा को उसकी मां से बचाता है। तदनुसार वह उससे शादी करता है और लौट आता है।